नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से। यहाँ पे देख सकते हैं मैं बारबाडोस टी टेन की जो मैच है VOY versus TIT के बारे में आज को आपको बताने वाला हूँ। कुछ स्टैट्स बताने वाला हूँ, तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स बताने वाला हूँ, तीन माई इलेवन सर्कल की भी टीम बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले चलते स्टैट्स पर। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ड्रीम इलेवन में V V O Y versus T I T है, तो वही माई इलेवन सर्कल में V O Y G R S versus T I T A N S S Titans है। तो अब आप पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं दोनों टीमों की किस तरह से ऑर्डर रहेगी। सबसे पहले वी आई VOY की मिडल ऑर्डर या फिर ओपनिंग वगैरह सब हम देख लेते हैं। तो जेसन ग्रीन और Akeem Springer will be probable open करेंगे यहाँ पर VOY के लिए। वन डाउन की पोजीशन लेडी बैग रहेंगे, लेडी बग रहेंगे। उसके बाद he is the backbone of batting, मतलब रीढ़ की हड्डी मानी जा सकती है दोस्तों। ड्वेन स्मिथ ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, ऑलराउंड परफॉर्मेंस किया है। उसके साथ साथ Adam Jones will handle the middle order, middle order में आ सकते हैं। तो मस्ट पिक आपको मैं ज़रूर कहूँगा, जेसन ग्रीन को भी रखिएगा, लैरी बैग को भी रखिएगा और अकीम स्प्रिंग को भी रखना ज़रूरी है। और इसके बाद ड्वेन स्मिथ को भी आप रखेंगे तो बेटर रहेगा। एटम जोन्स को लेना है या नहीं लेना है यहाँ पर है दोस्तों। ड्वेन स्मिथ की अगर बात करें, having top most fantasy points in this, अपनी टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा पॉइंट मेरे ख्याल से इन्होंने दिए हैं और साथ ही साथ कप्तान भी है इस टीम के। ही अब अगर बात करें तो Aton Jones will be wicket keeper. Aton Jones जो विकेट कीपर है दोस्तों। अलेक्जेंडर की बात करें और यहाँ पे शकील की अगर बात करें तो will be lead a pace attack, pace attack यानी गेंदबाजी में ये फास्ट गेंदबाजी कर सकते हैं इस टीम के लिए। तो इस टीम का हो गया है। अब अब हम देख लेते हैं टी आई टी के टीम का किस तरह से और बैटिंग ऑर्डर रहेगी। सबसे पहले नईम यंग और आर वॉरेल, ये दोनों ओपनिंग के लिए आएंगे। उसके बाद नईम यंग यहाँ पे रहेंगे, टॉप मोस्ट फैंटेसी पॉइंट अब तक ले चुके हैं अपनी टीम की तरफ से। उसके बाद जेड मैकेजी को will be one down position की मिलेगी इनको, और ये अपनी टीम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद प्लेयर है। उसके बाद काइल होप और रेक्लोबो Clark, R Clark will handle the middle order. Kyle Hope भी will lead Titans, ये कप्तान है टीम के और इन्होंने अभी तक अच्छी बैटिंग कर की है। अगर बात करें आर एटमबर्ग तो परफॉर्मेंस खास नहीं रहा है, लेकिन इस टीम के लिए विकेट कीपिंग करते नजर आते हैं। अगर बात करें तो सी होल्डर और R Simmons Symonds will lead a pace attack, यानी अब फास्ट गेंदबाजी का दारोमदार इन दोनों पर रहता है उनकी टीम का, तो इनके लिए अच्छे विकेट लेते रहते हैं। अब चलते हैं दोनों का अभी तक परफॉर्मेंस देखें तो लास्ट पाँच मैचेस में देखें तो loss, not result, loss, win, loss, एक मैच जीतने में कामयाब रहे वी वो VOY. वही TIT का हालत काफ़ी बुरी है, सभी पांच मैचेस में लास्ट जो पांच मैचेस हुए हार हार मिली है इनको। तो यहाँ पे भी आज का भी उनका चांसेस काफ़ी कम है जीतने का। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर अगर इस स्टेडियम पर देखा जाए तो 80 रन का रहा है, लेकिन आज वो टूट सकता है, 90 से 100 रन बन सकते हैं। अगर बात करें चेसिंग रिकॉर्ड का तो यहाँ पे बैटिंग वाले और चेस करने वाले दोनों का पचास पचास परसेंट प्रतिशत रहा है, यानी कोई भी यहाँ पर मैच जीत सकता है। मस्ट पिक, जी हाँ दोस्तों, आपको जिनको लेना ही है ऐसे पिक की बात करें तो यहाँ पे VOY की तरफ से ड्वेन स्मिथ आपको लेना ही है और अकीम स्प्रिंगर, स्प्रिंगर को भी आपको लेना ही है। TIT की तरफ से नईम यंग को आपको 100% लेना है और आर वॉरेल को भी यहाँ पे लेना ही लेना है। दोस्तों आर वॉरेल दो है यहाँ पे, तो सोच समझ के टीम में लीजिएगा। की प्लेयर्स की अगर बात करें तो इनके मैं आपको स्टार्ट्स भी दिखाने वाला हूँ। शेन डॉरिच को मैं की प्लेयर तो मानता हूँ, लेकिन परफॉर्मेंस खास नहीं रहा है, अड़तीस ही रन बना पाए अभी तक। जेसन ग्रीन की बात करें तो बहत्तर रन बना पाए, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। अलेक्जेंडर की बात करें तो 24 रन और दो विकेटें ले चुके हैं, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। लैरी बाग की बात करें तो 90 रन बना चुके हैं अपनी टीम के लिए। ड्वेन स्मिथ की बात करें तो छः मैचेस में सड़सठ रन और पाँच विकेटें ले चुके हैं, यानी ऑलराउंड परफॉर्मेंस इनका रहा है। इनके साथ साथ अकिल स्प्रिंगर की बात करें तो चार मैचेस में ही एक सौ उनचास रन बना चुके हैं, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। अब बात करते हैं TIT के की प्लेयर्स की, तो आर क्लार्क सात मैचेस नब्बे रन, उसके बाद काइल होप सत्तर रन बना चुके हैं, केविन मार्कस चार रन और सात विकेटें ये अब तक ले चुके हैं इस सीरीज में। उनके बाद जेड मैक्जी की बात करें तो 128 रन बना चुके हैं। तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं दोस्तों। सी होल्डर की भी अगर बात करें तो छः मैचेस छः विकेटें ले चुके हैं। आर वॉरेल यहाँ पे भी है, सात मैचेस में 124 रन और तीन विकेट एक सौ चौबीस रन बना चुके हैं और तीन विकेटें ले चुके हैं। नईम यंग की बात करें सात मैच में पिचहत्तर रन और पाँच विकेटें यहाँ पर वो ले चुके हैं। तो यहाँ पर ये इसीलिए की प्लेयर है दोस्तों कि इन्होंने परफॉर्मेंस अभी तक इस सीरीज में काफ़ी बढ़िया रहा है। चलते हैं आप ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं वो तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि my team पर क्लिक कर ली मैंने, यहाँ पर पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ, आर क्लार्क और स्प्रिंगर दोनों अच्छे खासे प्लेयर है, इनको आ, मैं पिक करूंगा जरूर। बैटिंग की बात करें तो जेड मैक्जी, ग्रीन, इन दोनों को पिक करूंगा और इनके साथ साथ तीन बैट्समैन लेने हैं तो आर वॉरेल को यहाँ पे मैं इस बैटिंग वाले आर वॉरेल को यहाँ पे लेने वाला हूँ। अगर बात करें तो ड्वेन स्मिथ और एन यंग एन यंग, ये दोनों तो मेरे पास करीब करीब हर टीम में रहने वाले हैं। गेंदबाजी पर चलते हैं तो अलेक्जेंडर को ऑफकोर्स लेना है, सी होल्डर को ऑफकोर्स लेना है। यहाँ पर मैं एस टूर्नी को ले रहा हूँ, लेकिन आप नहीं लेना चाहे तो यहाँ पे आप उनकी जगह पे पहले के मार्कस को लिया है मैंने और इनके साथ आप इस मार्शल को भी यहाँ पर ले सकते हैं या फिर आप टूर्नी के साथ अगर जाना चाहे तो जा सकते हैं, एक आध टीम में ले सकते हैं उनको। अभी फ़िलहाल मार्शल को ही ले लेते हैं। तो मार्शल को लेने से हैं या फिर टोनी को। तो मैंने अभी जिनको सिलेक्ट किया था उनको ही कर लूँगा, क्योंकि अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑफकोर्स कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, ड्वेन स्मिथ को कैप्टन और वा एन यंग को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों। प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो दो कीपर है मेरे पास, क्लार्क और स्प्रिंगर, दोनों को ले लिया है। बैटिंग की बात करें तो जेड मैकेज को ले रहा हूँ, ग्रीन को ले रहा हूँ, आर पावेल को ले रहा हूँ। तीनों अच्छे खासे बैट्समैन है। ड्वेन स्मिथ और एन यंग दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है। यहाँ पे गेंदबाजी में मैं ज़्यादा मजबूती ले लाना चाहता हूँ। सी होल्डर, अलेक्जेंडर, टूर्नी और मार्कस, इस तरह से चार गेंदबाजों को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ऑफकोर्स दोस्तों इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है, अगर चाहे तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, अगर कुछ चेंजेस करना चाहे तो कर सकते हैं। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो ड्वेन स्मिथ को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा और एन यंग को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हालांकि एन यंग को चालीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया, ड्वेन स्मिथ को पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया। तो यहाँ पे मैं उल्टा कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है ड्वेन स्मिथ ऑलराउंड परफॉर्मेंस कर रहे हैं, बैटिंग भी अच्छी कर रहे हैं, बॉलिंग भी अच्छी कर रहे हैं, लेकिन बैटिंग मिडल ऑर्डर में है तो यहाँ पे उनको आती है नहीं आती है ये कहना थोड़ा मुश्किल है। तो इसीलिए यहाँ पर इनको कप्तान और एन यंग को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, एन यंग को कैप्टन और डी स्मिथ को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं, तीन से ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो कहीं ना कहीं वाई यंग को कप्तान ज़रूर बनाइएगा अगर यहाँ पे नहीं करते तो। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरी टीम मेरी थोड़ी ज़्यादा हटके बनी है। आर क्लार्क है, स्प्रिंगर को भी मैंने वापस ले लिया है। बैटिंग की बात करें तो एल बाब को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, जेड मैक्जी को फिर से ले रहा हूँ और आर वॉरेल को भी ले रहा हूँ। तीन ही बल्लेबाज मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ, दो कीपर मैं फिर से ले रहा हूँ। ऑलराउंडर पर जाते तो ड्वेन स्मिथ और ऑफकोर्स एन यंग फिर से मैं इस टीम में लेने वाला हूँ। बैटिंग बॉलिंग की बात करें तो साइमंड्स को ये पिछले टीम में नहीं लिया था, ले लूँगा। अलेक्जेंडर को लूँगा, सी होल्डर को भी यहाँ पे लूँगा और चौथे जो गेंदबाज है के मार्कस को इस टीम में शामिल करूँगा। तो चार गेंदबाज है मेरे पास और तीन बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, दो विकेट कीपर हो चुके हैं। तो अच्छी खासी टीम है, सेट टीम है और सभी ने अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चले नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्प्रिंगर को इस टीम का कैप्टन और वॉरेल को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। चलिए प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले आर क्लार्क और स्प्रिंगर दोनों को वापस ले रहा हूँ। बैटिंग की बात करें जेड मैक्सी को ले रहा हूँ, आर एल लैब को ले रहा हूँ और आर वॉरेल को फिर से ले रहा हूँ। अगर ड्वेन स्मिथ और एन यंग में से किसी एक को भी ड्रॉप नहीं किया जा सकता, काफ़ी रिस्की रहेगा, अगर करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं दोनों को साथ में हर टीम में रहने की रखने की कोशिश करूँगा। साइमंड्स को लूँगा, सी होल्डर को लूँगा, अलेक्जेंडर को लूँगा और के मार्कस को लूँगा एज अ गेंदबाज। चार गेंदबाज रखूँगा दोस्तों, कोई भी अच्छी विकेटें ले ले आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले, तो इसीलिए यहाँ पर चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। काफ़ी अच्छी टीम बनी है। ऑफकोर्स आपको कप्तान की बात करें, स्प्रिंगर को कप्तान और वॉरेल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों। एक अच्छा खासा बैट्समैन है, एक अच्छा खासा बैट्समैन के साथ साथ कीपर है, एक्स्ट्रा पॉइंट भी मिल सकते हैं कीपिंग, स्टंपिंग, रनआउट या फिर कैचिंग के। तो यहाँ पे अगर आप उल्टा करना चाहें आर वॉरल को कैप्टन और स्प्रिंगर को वाइस कैप्टन तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और या फिर नहीं भी करते तो आर तीन से ज़्यादा टीमें लगाते तो कहीं ना कहीं वॉरेल को भी कप्तान ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि मेरे पास तीन ही टीमें रहती है तो मैं काफ़ी मुश्किल रहता है ज़्यादा आपको ऑप्शन बताना, लेकिन यहाँ पे इसी तरह से रखूँगा मैं। तो अगर बात करें तो ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है हंड्रेड परसेंट। मैं तो कहूँगा दो तीन ग्रैंड लीग लगा दीजिए, थर्टी थ्री की भी लीग लगा सकते हैं, फोर्टी नाइन की भी लीग लगा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा लीग रहती है जहाँ पर आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो ज़्यादा टीमों में इस टीम को यूज़ करना ज़्यादा फायदेमंद रह सकता है, और स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं, और तीसरी और आखिरी टीम जो रह गई है उसको भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे डाउरिच को मैं इस टीम में लूँगा, आर क्लार्क को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है। जी हाँ दोस्तों, एक आध टीम में कर सकते हैं, हाँ रिस्की है लेकिन हो सकता है अगर अच्छा ना खेले तो ज़्यादा फायदा हो। स्प्रिंगर को मैं इस टीम में वापस ले लूँगा। बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाजों को ले रहा हूँ, आर लैब को ले रहा हूँ, जेड मैक्सी को ले रहा हूँ, के होप को ले रहा हूँ यहाँ पे, और आर वॉरेल को फिर से ले रहा हूँ। चार बल्लेबाजों को इस टीम में ले रहा हूँ। पिछली दोनों टीमों में मैंने शायद नहीं यूज किए थे चार बल्लेबाज। ऑलराउंडर्स पे तो यहाँ पर डी स्मिथ और एन यंग ही रहेंगे। अगर आप यहाँ पे कुछ चेंजेस करना चाहें तो यहाँ पे अदर जो ऑप्शन है इतने खास नहीं है दोस्तों, तो ये दोनों ही ज़्यादा बेटर रहेंगे, तो इसीलिए मैं इन दोनों के साथ ही जाऊंगा। गेंदबाजी की बात करते हैं तो सी होल्डर है मेरे पास, टी एस टोर्नी को फिर से ले रहा हूँ और के मार्कस को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एस टोर्नी को ऑलरेडी हम ले चुके हैं, तो यहाँ पे मार्शल को भी हम ऐड कर सकते हैं। तो या अभी फिर आप इसी तरह से रखेंगे तो या फिर अलेक्जेंडर साइमंड्स इसमें से भी किसी एक को चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर रहेगा ऑप्शन हमारा। तो इस तरह ये भी टीम हमारी बन चुकी है। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ वाई यंग को, यन, वाई यंग को और एल लैब को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों डाउरिच को और स्प्रिंगर दोनों को कीपिंग में मैंने ले लिया, होप को, मैकेंजी को, लैब एल बाप को, आर वॉरेल, चार batsman Dwayne Smith and Young दोनों ऑलराउंडर और सी होल्डर टोर्नी और के मार्कस। इस तरह से ये टीम बनी है। थोड़ी रिस्की है दोस्तों, तो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना करें तो बेटर रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में थोड़ा रिस्क लेते हैं तो फ़ायदा हो सकता है। ग्रैंड लीग उन्हीं रिस्की प्लेयर को जो अच्छा कर देते हैं तो उनके वजह से जीत सकते हैं हम, लेकिन स्मॉल लीग में वैसा नहीं रहता है दोस्तों, रिस्क लेके नहीं चलता है। कैप्टन की बात करें तो यंग को कैप्टन और लैब को बाप को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे पॉइंट दे सकता है, तो एक अच्छा खासा बैट्समैन है, अभी तक अच्छा परफॉर्म कर चुका है, परफॉर्मेंस कर चुका है, तो इनको आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। चलिए दोस्तों काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए नहीं यूज़ करनी है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर अब चलते हैं माई इलेवन सर्कल के ऐप पे, जहाँ पे वो भी तीन टीमें आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले माई इलेवन सर्कल के ऐप पे हम आ चुके हैं। यहाँ पर तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये वो मैच है, उस पर क्लिक कर लेनी है और अपने टीम नहीं बनाए तो आपको क्रिएट टीम करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे नीचे बना के रख चुका हूँ, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ये और उस पर क्लिक कर लेता हूँ मैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। ऑफकोर्स यहाँ पे दो फिर से कीपर है स्प्रिंगर और क्लार्क, दोनों को मैं इस टीम में लूँगा। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे जेड मैक्जी को ले रहा हूँ, केल के होप को ले रहा हूँ और जे ग्रीन को भी इस टीम में ले रहा हूँ। ऑलराउंडर की बात करें तो इस बार चार ऑलराउंडर है, आर वॉरेल को ले रहा हूँ, नईम यंग को ले रहा हूँ, ड्वेन स्मिथ को ले रहा हूँ और एल बाप को भी इस टीम में शामिल रख रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो दो मैं एक एक आ, कम से कम एक ही गेंदबाज लेना होता, लेकिन मैं यहाँ पर दो गेंदबाजों के साथ जाऊँगा, सी होल्डर और के मार्कस के साथ जाऊँगा। आप यहाँ पे चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं। फिर से ये भी टीम बन चुकी है, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ ड्वेन स्मिथ के साथ एज अ कैप्टन फिर से, और अगर बात करें तो जेड मैकजी को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। <coughs> आप यहाँ पे नीचे सब्सटीट्यूट ऐड कर सकते हैं, यानी कोई अगर आपका प्लेयर खे, नहीं खेल रहा होता है, टीम में नहीं होता है, तो वो चार जो सब्सटीट्यूट आप चूज़ कर सकते हैं, उसमें से कोई भी आपके टीम में जो पहला आपने सिलेक्ट किया वो अपनी टीम में, आपके टीम में आ जाएगा और आपको कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप चेंजेस नहीं भी कर पाए तो। चलिए इस टीम को सेव करते हैं और फिर प्रीव्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे तो दो कीपर है, क्लार्क और स्प्रिंगर। अगर बात करें बैटिंग, जेड मैकेंजी को, काइल होप को, जेसन ग्रीन को। अगर बात करें ऑलराउंडर में ड्वेन स्मिथ भी रहेंगे, उसके बाद यंग भी रहेंगे, आर वॉरेल रहेंगे और बैब भी रहेंगे। गेंदबाजी में दो ही ऑप्शन है मेरे पास, होल्डर और के मार्कस, दो को ही मैं इस टीम में लेने वाला हूँ। ऑफकोर्स टीम तो बेहतर है दोस्तों, ड्वेन स्मिथ को कैप्टन बना रहा हूँ और जेड मैकेंजी को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। टीम काफ़ी बेहतर है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है। ऑफकोर्स आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर ही है, आपको फ़ायदा ही होने वाला है, आप जीत भी सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए भी इस टीम को यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं है, इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं फिर से अकीम स्प्रिंगर को ले रहा हूँ, यहाँ पे क्लार्क को ले रहा हूँ और डाउरिच को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तीन कीपर के साथ जा रहा हूँ यहाँ पर मैं, जिससे फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें बैटिंग में तीन ही रहेंगे, जेड मैकजी को ले रहा हूँ, फिर से काइल होप को ले रहा हूँ, जेस ग्रीन को ले रहा हूँ। यहाँ पे तीन ही बैट्समैन ले सकता हूँ। ऑलराउंडर में भी तीन ही ले रहा हूँ मैं, यहाँ पे वॉरेल को ले रहा हूँ, यंग को ले रहा हूँ और ड्वेन स्मिथ को ले रहा हूँ। यहाँ पे बाप को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। तीन ऑलरेडी कीपर ले चुका हूँ, तीन बैट्समैन ले चुका हूँ, तीन ऑलराउंडर ले चुका हूँ। गेंदबाजी में भी दो ही ऑप्शन में चूज़ करूँगा, साइमंड्स को इस टीम में ले रहा हूँ और यहाँ पे अमारी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, एक आध टीम में ज़रूर ले सकते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यंग के साथ जा रहा हूँ एज अ कैप्टन, तो वही वाइस कैप्टन के लिए मैं स्प्रिंगर के साथ जा रहा हूँ। ये भी अच्छे खासे हैं दोस्तों, दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। सेव कर लेते हैं और फिर से इस टीम का प्रीव्यू हम ज़रूर कर लेंगे। सबसे पहले तो तीन कीपर है मेरे पास, डावरिच को भी ले रहा हूँ, क्लार्क को भी ले रहा हूँ और स्प्रिंगर को भी ले रहा हूँ। बात करें बैटिंग की तो मैकेंजी को ले रहा हूँ, काइल होप को ले रहा हूँ, जेस ग्रीन को भी ले रहा हूँ। अगर बात करें तो ऑलराउंडर में तीन ही ऑलराउंडर है, ड्वेन स्मिथ है, नईम यंग को लिया है और आर वॉरेल को भी ले रहा हूँ। गेंदबाजी में दो है दोस्तों, रोम को ले रहा हूँ और अमारी को भी यहाँ पे ले रहा हूँ। तो उस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है। ऑफकोर्स इस टीम को भी आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्मॉल लीग के लिए करना है या नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ, लेकिन ग्रैंड लीग आपको ज़रूर यूज़ करना है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सके, अच्छी खासी अर्निंग कर सके। कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम है। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है ना करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी और आखिरी टीम हम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। फिर से यहाँ पर स्प्रिंगर को ले रहा हूँ और क्लार्क को ले रहा हूँ। यहाँ पर डाउरिच को मैंने फिर से ड्रॉप कर दिया है। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे मैं जेड मैक्जी को और काइल होप दोनों को ही ले रहा हूँ। जेस ग्रीन को इस टीम से मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। ऑलराउंडर में फिर से चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ, आर वॉरेल को ले रहा हूँ, नईम यंग को ले रहा हूँ, ड्वेन स्मिथ को ले रहा हूँ और बाप को फिर से यहाँ पर शामिल कर रहा हूँ, बैब। तो यहाँ पे चार ऑलराउंडर है, तीन गेंदबाज मैं इस टीम में लूँगा, सी होल्डर, के मार्कस और अरम्बा अम, अमारी को भी इस टीम में शामिल रख रहा हूँ। तो यहाँ पे आ, मार्शल भी एक अच्छा ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। अभी फिलहाल हमारी टीम बन चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बनाए। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ आर वॉरेल को और वाइस कैप्टन आर क्लार्क को। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। आपको अब एक बार सब्सटीट्यूट भी ऐड करके दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया, उस पर क्लिक करनी है ऐड सब्सटीट्यूट पर। आपको लगता है सबसे पहले कौन सब्सटीट्यूट यूज़ करना चाहेंगे आप, तो मैं यहाँ पर ग्रीन को एक नंबर दूंगा, यानी मेरा एक कोई भी एक ही प्लेयर अगर ड्रॉप होता है तो ग्रीन उनकी जगह पे खेल लेंगे। अगर बात करें दूसरे जो कीपर मैं लेना चाहता हूँ, माफ़ कीजिएगा, दूसरे जो बैट्समैन या फिर कोई भी मैं लेना चाहता हूँ तो वो है यहाँ पर, यहाँ पे मैं लेना चाहता हूँ टूर्नी को। अगर बात करें तो साइमंड्स को तीसरा मैं लेना चाहता हूँ और मार्शल को चौथा लेना चाहता हूँ। अगर मेरा पहला प्लेयर गाय मतलब एक प्लेयर ड्रॉप रहता है तो उसकी जगह पे ग्रीन आ जाएंगे। मेरे दो प्लेयर रहते तो ग्रीन के साथ साथ यहाँ पे टूर्नी भी यहाँ पर आ जाएंगे। तो इस तरह से चार प्लेयर रहते हैं तो चारों हमारे उनकी जगह पे आ जाएंगे। इस टीम को सेव करते हैं और प्रीव्यू एक बार फिर से करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने क्लार्क और स्प्रिंगर दोनों को लिया है। बैटिंग में भी दो ही बल्लेबाज है, मैकेंजी और काइल होप। ऑलराउंडर्स में मेरे पास ड्वेन स्मिथ है, यंग है, और आर वॉरेल है और लैरी बैप को भी लिया है। गेंदबाजी में तीन है दोस्तों, होल्डर, अमारी और के मार्कस। इस तरह से ये भी टीम काफ़ी अलग और हटके बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए ना करे तो बेटर है। आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी हो सकती है, ग्रैंड लीग जीत भी जा सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग भी कर ले सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग में आपको मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आ, जीत सकते हैं आप इस टीम से। तो ग्रैंड लीग के लिए आप मल्टीपल्स ग्रैंड लीग भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि एक ही लगाएंगे तो फ़ायदा होगा। आप अगर अलग अलग जगह पर लगाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं जीत मिल सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। आर वॉरेल को कप्तान बना रहा हूँ और आ, आ, क्लार्क को यहाँ पर वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बेस्ट है, एक अच्छा खासा कीपर है, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, डबल पॉइंट देने वाले दोस्तों। एक बैटिंग और बॉलिंग दोनों में डबल पॉइंट देंगे, एक कीपिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे, कैचिंग, स्टंपिंग या रनआउट के, और बैटिंग का भी पॉइंट देंगे। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है चाहे वो ड्रीम इलेवन हो या फिर माई इलेवन सर्कल हो, अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं तो वहाँ पर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सको किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको दे सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।